तो वाकई घड़ी चल रही है, लेकिन इस घड़ी के साथ ही सबके दिल की धड़कनें भी बढ़ रही कि आखिर क्या होगा, गठबंधन की या फिर सीट शेयरिंग की बात करें या फिर उम्मीदवारी की बात करें। तो इस वक्त दिल्ली से हमारे सहयोगी ऋषिकेश जुड़े हुए हैं। सीधे रुख करते हैं ऋषिकेश का। आज ऋषिकेश, दिन भर दिल्ली में हलचल रही, माथापच्ची होती रही, कांग्रेस की छह घंटे मैराथन बैठक चली और अब यहाँ से बीजेपी ने कुछ नामों को तय कर दिल्ली भेजा है। यानी दिल्ली इस वक्त अभी झारखंड के चुनाव की राजनीति का केंद्र बना हुआ है। क्या फिलहाल अपडेट आपके पास?
आसिया देखिए, तकरीबन 12 बजे से बैठक शुरू हुई थी स्क्रीनिंग कमेटी की, साढ़े छह घंटे तक बैठक चली और उसके बाद औपचारिक तौर पर अब भी पार्टी कुछ कहने की स्थिति में नहीं है। एक और स्क्रीनिंग कमेटी की बैठक होगी और फिर केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक होगी और उसके बाद पहले जो लिस्ट है, पहली लिस्ट है कांग्रेस के उम्मीदवारों की, वो जारी हो जाएगी। अभी देखिए, कांग्रेस के प्रदेश प्रभारी का एक कमरा है और यहाँ पे स्क्रीनिंग कमेटी की बैठक खत्म हुई है और सब लोग यहाँ पे बैठे हुए हैं। हालाँकि इसके पहले तक सीटों का लेखा जोखा लगाया जा रहा था कि कौन सी सीट कहाँ लड़नी चाहिए, कौन सी सीट किसके खाते में है। प्रदेश प्रभारी हैं, सीएलपी हैं और प्रदेश अध्यक्ष हैं, अजय शर्मा हैं, कमलेश महतो हैं और कार्यकारी अध्यक्ष राजेश जी हैं। तो पहला सवाल, पहला और जो सब प्रभारी हमारे साथ मौलूल हक हैं, तो पहला सवाल प्रभारी से ही पूछते हैं। सर, छह साढ़े छह घंटे की बैठक हुई, इतने सारे वर्कर लीडर खड़े रहे, लोग पूछ रहे हैं कि कब तक कांग्रेस की पहली सूची आएगी अगर स्क्रीनिंग हो गई है तो।
इसको आपको मालूम है, स्क्रीनिंग के बाद सीईसी हमारी होती है, तो हमें सीईसी के लिए बिल्कुल तैयारी करके जाना पड़ती है, जिसमें कांग्रेस प्रेसिडेंट और हमारे वरिष्ठ नेता बैठते हैं। उसमें साफ तौर से गाइडलाइंस भी तय होती हैं क्या होंगी, और कांग्रेस प्रेसिडेंट ने साफ तौर पे कहा है कि महिलाओं को भी मौका इलेक्शन लड़ने का मिलना चाहिए। पचास फीसदी हमारी आबादी महिलाओं की है, तो महिलाओं को भी पूरी, हमारे बहनों को भी पूरा मौका इलेक्शन लड़ने के लिए मिलना चाहिए। तो ये नौजवानों को भी मौका मिलना चाहिए, बाकी और भी लोगों को लगे कि सारे लोगों को मौका कांग्रेस पार्टी ने जो हिंदुस्तान की तस्वीर है उसमें सब तस्वीरें और सब रंगे रंग दिखने चाहिए, उस तरह की गाइडलाइंस हमने बनाकर चर्चा की है।
प्रदेश चुनाव समिति में सर इक्यासी सीटों पर पैनल भेजा गया। आज जब छः साढ़े छः घंटे की स्क्रीनिंग कमेटी हुई तो क्या आप लोगों ने आधी सीटों पर स्क्रीनिंग कर ली या फिर अस्सी फीसदी सीटें हो गई? मैं एग्जैक्ट नंबर नहीं पूछ रहा हूँ, क्या परसेंटेज जिसके आसपास आप लोगों ने कर लिया, कुछ और जितना बाकी हो उसको आप लोग दूसरी कमेटी में कर लेंगे?
जितनी हमें स्क्रीनिंग करनी थी, जितनी हमें स्क्रीनिंग करनी थी उतनी स्क्रीनिंग हमने कर ली।
नहीं, ये ये सवाल इसलिए पूछा जा रहा है सर कि जब आप लोग यहाँ स्क्रीनिंग कर रहे थे तो रांची में हेमंत सोरेन प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे और उन्होंने सार्वजनिक तौर पर कहा कि हम लोग तीनों दल महागठबंधन में चुनाव लड़ेंगे, कांग्रेस, हम और आरजेडी, सब लोगों से बातचीत हो गई है। तो सवाल है कि जब गठबंधन में चुनाव लड़ना है तो क्या स्क्रीनिंग को लेकर जो इक्यासी विधानसभा सीटों को लेकर आप लोगों ने का पैनल आया था, उसको लेकर क्या आप लोगों ने आधे सीटों पर कर ली है, या आप लोग गठबंधन में साथ लड़ रहे हैं तो इसका औपचारिक ऐलान कब तक होगा? पहली सूची चूंकि तेरह नवंबर आखिरी नवंबर नामांकन की तारीख है, तो कब तक आप लोग पहली सूची जारी करेंगे? केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक कब होगी?
केंद्र हमने सूचना सीईसी को दे दी है कि हमारी औपचारिक बैठक हो गई है, वो जब समय देंगे उसके लिए हम तैयारी करके लिए तैयार रहेंगे। उसमें कांग्रेस प्रेसिडेंट हमें समय देंगे, हम समय तय नहीं कर सकते हैं। तेरह तारीख से बहुत पहले बैठक हो जाएगी और जितने सीटों पे हमें करनी थी, आप परसेंटेज पूछिए, सीट पूछिए, नंबर पूछिए, बात तो एक ही है। मैंने साफ तौर से कहा है और आपको कई बार आपके चैनलों को भी, चैनल को भी बताया है, उचित समय पे कांग्रेस की क्या स्ट्रेटजी इस इलेक्शन में रहेगी, उचित समय पे हम आपको बताएंगे।
नहीं, एक जब पार्टी कह रही है सर, आप कई बार कई मंचों से कहे कि व्यक्ति हित महत्वपूर्ण नहीं है, पार्टी हित पर हम लोग आगे बढ़ेंगे, तो इसके कई सारे मायने निकाले जा रहे हैं। बहुत सारे ऐसे चर्चाएं हैं राजनीतिक तौर पर जिसमें कहा जा रहा है कि सीटों को लेकर आमने सामने की स्थिति है, टकराव की स्थिति है, और राजनीतिक तौर पर ये मैसेज जिसका फ़ायदा एनडीए को मिलता दिख रहा है, कहा जा रहा है कि इसका वो राजनीतिक फ़ायदा उठाएगा और इस तरीके की बातें सामने आ रही है। ये
एनडीए की क्या बात है भाई, आप हमारे ही समझौता का आप राग अलापते रह रही है सारी प्रेस। भारतीय जनता पार्टी किसके साथ करेगी? उसके समझौते और भारतीय जनता पार्टी में जो टूट है उसका फायदा किसको मिलेगा? और पूरा झारखंड के सपने को जो तोड़ा है उसका फायदा किसको मिलेगा? इसकी भी चर्चा कर लीजिए। आपको तो दोनों तरफ वहां समझौता किसके साथ हो रहा है, वहां आपको चिंता नहीं है क्या उनकी समझौता आजसू से हो रहा है कि जेडीयू से हो रहा है, एलजीपी से हो रहा है? हमारे तो साफ तौर से कह रहे हैं, उनको तो यही नहीं पता उनके एलाइज कौन है।
नहीं, वहाँ बीजेपी ने कहा सर कि बहत्तर सीटों पर हम चुनाव लड़ेंगे, आठ सीटों पर आजसू लड़ेगी और एक सीट एलजेपी एलजेपी तो ये उनके पास नंबर है।
तो बाकी सब और बाकी सब तैयार हो गए हैं, सब तैयार हो गए हैं, बताइए वो हो गया है। तो औपचारिकता घोषणा से कह दें कि हम इतने सीटों पे लड़ेंगे, वो लड़ेंगे, तो ये कोएलिशन हो रहा है क्या? आप लोगों को कांग्रेस में तो साफ तौर पे हेमंत सोरेन कह रहे हैं, बाकी दल के लोग कह रहे हैं, आपस में हमारी बातचीत चल रही है, प्रेम से बातचीत चल रही है, वहां तो किससे किससे बात हो रही है किसी को पता ही नहीं है। मैं समझ नहीं सकता हूं कि भाजपा को फायदा होगा। भाजपा में अंत, अंतर कलह पूरा बढ़ गया है कि कौन मुख्यमंत्री होगा, आप उसको नहीं दिखा रहे हैं। ये सवाल कांग्रेस का कब समझौता, हमने तो कह दिया है, हमारी चिंता मत करिए। लोकसभा में भी पूछते रहे आप कि समझौता कब होगा, हुआ ना समझौता।
ये ये सवाल इसलिए पूछे जा रहे हैं कि लोगों को लगता है कि पाँच साल की एंटी इनकम्बेंसी जनता एक विकल्प खोज रही होगी और जनता या आपके नेता ये कह रहे हैं या उनकी दिलचस्पियों की आप लोग एक साथ लड़ें और आप लोग इसका जल्द से जल्द ऐलान कर दें तो ये झारखंड के हित में होगा।
ऐसा है ऋषिकेश जी, नहीं झारखंड के हिल में नहीं है। मैं आपके चैनल के रेटिंग के लिए बयान नहीं दे सकता हूँ। आप लोग सोर्सेज और सूत्रों के खिलाफ इतना आवाज चलाते हैं, मैं ही सोर्स हूँ। तो आप बताइए, वो नेता कह रहा है, वो नेता कह रहा है, सीएलपी लीडर यहीं बैठे हैं, पीसीसी यहीं बैठे हैं, नेता तो यहाँ जो अधिकृत हैं वो यहाँ बैठे हैं, तो कौन सा सोर्सेज आप चला रहे हैं? जब सब नेता यहीं बैठे हैं, आप बता रहे वो कह रहा है, नेता कह रहा है, नेता सी पीसीसी यहाँ बैठे हैं, यहाँ नेता सीएलपी बैठे हैं, सचिव बैठे हैं, वर्किंग प्रेसिडेंट्स बैठे हैं, तो कौन से नेता बोल रहे हैं?
इसीलिए तो आपसे सवाल, हमारे दर्शकों के लिए सर सवाल है कि कब तक पहली सूची कांग्रेस जारी करेगी, एक डेडलाइन की?
आपको मैंने साफ तौर कह दिया, तेरह तारीख से बहुत पहले कर दी।
तो आसिया देखिए, अभी भी साफ और मोल तोल जवाब दिया जा रहा है, अभी भी वेट एंड वॉच की स्थिति है।
कितनी भी कोशिशें की लेकिन सीधा सीधा जवाब आपको मिलने वाला नहीं है। और अब उम्मीदें की जा रही कि ये धुंध थोड़े दिन और रहेगी, उसके बाद ही तस्वीर कुछ साफ होगी। कुछ और लोगों से अगर आप बात कर सके ऋषिकेश वहाँ।
अपना सवाल फिर दोहराएं आसिया।
ऋषिकेश आपके साथ और नजर आ रहे हैं चेहरे, आलमगीर आलम हैं और रामेश्वर उरांव भी हैं, अगर आप उनसे बात कर सके।
जी, एक सवाल और पूछ लेते हैं। एक, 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 एक सवाल है सर आपके प्रभारी सामने, सिर्फ एक सवाल है, क्या प्रदेश अध्यक्ष विधानसभा चुनाव लड़ रहे हैं? बस एक सवाल तो बता दीजिए सर,
कांग्रेस प्रेसिडेंट।
यही बोल दीजिए सर।
बस कांग्रेस प्रेसिडेंट जो हैं, सीपी हैं, वही तय करेंगे।
अब पेच नहीं है प्रदेश स्तर पर जो आप लोगों ने कोशिश की थी, क्योंकि दिल्ली तक तो बात अभी आई नहीं है, प्रदेश स्तर तक आप लोग बात हम्म, हम्म।
पेच पहले भी नहीं था, ना अभी है, पेच है नहीं। आप खुद कह रहे हैं कि तीनों पार्टी मिलकर लड़ रहे हैं हम लोग।
हम नहीं सर, हेमंत सोरेन
हाँ, वो आप, आप ही नहीं बता रहे हैं हमको, तो सूचित आप, सूचना आप दे रहे हैं, तो फिर कहाँ है पेच? <laughs>
आपके सीनियर नेताओं को जो चुनाव लड़ने पर दिक्कतें थी, जो अड़चने थी वो
कोई पेच नहीं है, वो, वो, को, को, कोई पेच नहीं है उस पर।
तो बिल्कुल स्पष्ट तौर पर कह रहे हैं कि आला कमान तय करेगा आखिरी फैसला, और उन्हीं के निर्देश पर और उन्हीं की निगरानी में तमाम बैठकें हो रही है। केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक जल्द होगी और तेरह तारीख जो नामांकन की आखिरी तिथि है उसके पहले कांग्रेस अपनी पहले प्रत्याशियों की सूची जारी करेगी। इस बात को लेकर संकेत मिल रहे हैं, लेकिन वो डेडलाइन क्या होगा अभी भी इंतजार का खेल है और शहमात का खेल जारी है, न केवल यूपीए के भीतर बल्कि एनडीए के भीतर भी। कल बीजेपी की अहम बैठक है दिल्ली में और आजसू और बीजेपी के बीच में क्या डील होगी, उनका फॉर्मूला क्या होगा, क्या वो अलग-अलग राह जाते हैं, इन सब चीज़ों का इंतजार किया जा रहा है और उसका राजनीतिक लाभ लेने की भी कोशिश यूपीए की तरफ से जारी है और इसीलिए इस खेल को आगे बढ़ाया जा रहा है, जिससे कि क्राइसिस मैनेजर जो है वो आखिरी आखिरी वक्त तक अपने पक्ष में, अपने पार्टी के हित में फैसला करवा सकें। आसिया।
चलिए, शुक्रिया ऋषिकेश इस तमाम बातचीत के लिए और जानकारी के लिए। तो सहयोगी ऋषिकेश दिल्ली से जुड़े हुए थे, कोशिशें इन्होंने की, लेकिन अभी भी कांग्रेस के जो बड़े लीडर हैं वो कुछ बोलने को तैयार नहीं है, यानी कुछ थोड़ा इंतजार और करना पड़ेगा और एक आध दो दिनों में तस्वीर साफ होगी।